ये शहीदों का परिवार है, ये उन बलिदानियों का परिवार है, जो कई वर्षों से इस देश के लिए बलिदान देते आ रहे हैं, बड़ा भाई आठ साल पहले भारतिय सैना में थे और शहीद हो गई, आज आठ साल बाद छोटा भाई भी देश के लिए कुर्बान हो गया मैं बात कर रहा हूँ पानीपत के सोताना गाओं के कृष्ण दत की जो की भारते नौसेना के युद्धपोत आईनेस रनवीर पर हुए एक विस्पोट में शहीद हो गए ये विस्पोट उस वक्त हुआ जब युद्धपोत युद्ध अभ्यास करके मुंबई डॉक याड पर लौट रहा था हाथसे के कारण क्या थे इसकी जाच हो रही है उसके पीछे उस ब्लास्ट के पीछे क्या रीजन रहे इसकी भी जाच हो रही है कोट अफ इंक्वाईरी भी इसके लिए पूरी तरीके से टीमें गठित कर रही है लेकिन सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि हम में से कितने लोगों को ये खबर पता थी कितने लोग जानते थे कि हमारे देश के तीन नौषएणा के जवान वुदवार को एक ब्लास्ट में एक दुरभा की फूर घटना में शहीद हो गए हमें ये जरूर पता होगा कि किस नेता ने किसे गाली दी हमें ये जरूर पता होगा कि किस बॉलीवूड एक्टरस ने किसके साथ डायोस लिया या किसके साथ उसका ब्रेक अप होगी हमें ये इस तमाम बातें पता होगा लेकिन हमें ये नहीं पता होगा कि कल एक बहुत बड़ा हादसा हमारी नौसेना के साथ हो गया और सिर्फ तीन जवान ही नहीं अभी ग्यारा जवान ऐसे भी हैं जो जिन्जगी और मौत से लड़ रहे हैं अस्पताल में वो एक भीशर ब्लास था लेकिन हमें इस बारे में नहीं पता और ये आपकी या किसी और की गलती नहीं है ये हमारे देश की जो मीडिया है मेंस्ट्रीम उसकी गलती है क्योंकि वो उनलों को जरूर बढ़ा चड़ा कर दिखाएगी कि कुछ कोई किसी से कहता है कि 20 मिनिट के लिए पुलिस हटा लो और इन बयानों को ऐसे बयानों को तमाम बयानों को दिखाएगी लेकिन वो तब चुफ हो जाएगी जब हमारे देश के सैनिक किसी दुरगटना का शिकार हो जाएगे हद से हद 30 सेकंड की न्यूज चला करके अपनी एक तरीके से अपने जिम्मेदारियों से पल्ला जाल लिया जाएगा उन तीन सैनिकों के जीवन के बारे में किसी को भी कभी पता नहीं चलेगा जबकि वो हमारे लिए शहीद हो गए हमारे और आपकी सुरक्षा के लिए शहीद हो गए वो सैनिक जो बॉर्डर पर खड़े रहे करके हमारे लिए पहरा देता है वो शहीद हो जाता है और हमें फर्क तक नहीं पड़ता हमें फर्क इस बात से ज़रूर पड़ जायेगा कि टेलीवीजन पर आने वाला एक घटिया शो बिग बॉस उसमें किसने किसको क्या कहा इस बात से हमें जरूर अगले दिन बहुत बड़ी डिबेट हो सकती है इस पर बहुत बड़े बड़ी डिबेट शो जो सकते हैं लेकिन इसपर debate कोई नहीं करता कि भारते नौसैना के तीन जवान शहीद हो गए आके हर बार ऐसा क्यों हो रहा है कौन गल्तियां कर रहा है और जो गल्तियां कर रहा है उसे सुधारा क्यों नहीं जा रहा है हर महीने हम सुनते हैं कि हमारा कोई न कोई युद्ध विमान जो है लडाकू विमान जो है वो कहीं न कहीं दुरघटना ग्रस्थो करके गिर जाता है और एक होनहार पाइलट एक होनहार लडाकू पाइलट हम खो देते हैं हम इन सरकारों से सवाल क्यों नहीं करते जो जवान हर वक्त हमारे लिए तैनात रहता है, हमारी सुरक्षा के लिए तैनात रहता है, हमारी आजादी के लिए तैनात रहता है उसकी सुरक्षा के लिए हम क्या सवाल करते हैं सरकारों से क्यों नहीं हम इन चीजों को अपनी गल्टियों से सुधाते हर बार वही गल्टियां क्यों दोहराई जाती वो तो हमारे देश का ये बहुत भागिशाली मानूगा कि ऐसे हमारे देश में सैनिक हैं जो एक पीडी के बाद दूसरी पीडी को भी सैना में भेजते हैं जिस घर का एक बेटा आठ साल पहले इस देश के लिए शहीद हो गया उसी घर ने आठ साल बाद एक और बेटे को इस देश के लिए कुर्बान कर दिया और यही नहीं, जो पहला बेटा शहीद हुआ था, उसके दोनों बेटे भी आज फौज में, वो दोनों बेटे भी फौज के लिए अपने पूरी कर्टव्यों का निर्भान कर रहे हैं, और जो कल वो दुबार को कृष्ण दत जो शहीद हुए हैं, नौसेना के जो ब्लास्ट है इस देश का कि हम जो एक सेना की ही वज़े से आज यहां आजादी से रहते हैं, आजादी से घूंगते हैं, आजादी से खाते पीते हैं, हर वो चीज करते हैं, तमाम चीजें आजादी से करते हैं, लेकिन उसी के लिए हमारे पास थोड़ा सा वक्त नहीं होता, हमारी गर्व भी है इस परिवार पर क्योंकि सिर्फ इस परिवार ने दो बेटे देश पर कुर्बान की हैं और उनके चार बेटे तयार हैं देश पर कुछ भी मरमिटने के लिए ये सैनिक परमपरा है लेकिन हम अपनी परमपराएं भूल गए हम हम अपने योधाओं को याद करना भूल गए हम अपने देश के सैनिकों को सम्मान देना भूल गए हद तो तब हो जाती है जब मीडिया में बैट करके कुछ लोग सैना पर ही सवाल उठाने लगते हैं और ऐसी घटनाओं पर चुप हो जाते हैं बहुत दुखत घटना है यह बहुत ज़ादा क्योंकि कल से आज तक मैंने जो देखा किसी भी बड़े चैनल या किसी भी मीडिया हाउस ने इस खबर को दिखाना जरूरी नहीं समझा चार लाइन के खबर लिख करके इसे खत्म कर दिया गया ऐसे ही दूसरी घटनाओं में होता है जब कोई लड़ाकु विमान क्रेश होता है तो उसके लिए भी एक सिंपल सा एक न्यूज लिटर लिख करके भीज दिया जाता है और खत्म जिम्मिदारी आखिर क्यों और वहीं अगर किसी सेलिबिटी की छोटी पैर की छोटी उंगली में भी चोट लग जाये तो शायद हो सकता है एक महीने तक उसकी खबर चले एक बॉलीबुट के बड़े स्टार के ड्रगी बेटे के लिए चार महीने खबरे चलाएं जाती है वो डिप्रेशन में है वो ये है वो फलाना है वो ढिमकाना है लेकिन सैना के जवानों के लिए जो अपने देश की सरवोच बलिदान देते हैं जो अपनी जान तक कुर्बान करते हैं उनके लिए 10 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड, हद से हद बहुत ज़्यादा कोई देश भक्त चैनल मिल गया, तो एक मिनिट दिखा देगा, और अपनी जिम्मेदारी से पल्ला जाड़ लेगा, और याज से नहीं हो रहा, यह बीते कई वर्षों से चल रहा, और इसके जिम्मेदार कहीं न कहीं आप और हम हैं, क्योंकि ऐसी खबरों को आप और हम ही तवस्जो नहीं देते, हमें लगता है कि हम अपना कमा रहें, खा रहें, अपने पैसे से जी रहें, अपने पैसे से खरीद रहें, एक बात जान लो, जिस दिन सेनाएं हट गई, अपनी जिम्मेदारी से पीछे हट गई, और उस दिन ना खाने को मिलेगा, और ना पीने को मिलेगा, जिस दिन देश की सरहदों से हमारी सेनाओं ने ये सोच लिया, कि हमें क्या करना है, हमें तनक्वा मिल रही है, हम चल करके किसी कैम के अंदर आराम से रजाई में सोते हैं तो ना आप रजाई में सो पाएंगे और जो आपके साथ होगा उसका जिम्मिदार भी आप ही होगा सेना को महत्त को समझना बहुत ज़रूरी है जो हम नहीं समझते हैं जिसका सम्मान हम नहीं करते। मीटिया नहीं दिखा रहा है तू क्या हुआ। हम अपनी तरफ से कोशिश कर सकते हैं उन जवानों को सुधांजली देने की। उन्हें सम्मान देने की। हम हर उस चीज के लिए परिशान हो जाते हैं, परिशान रहते हैं। लेकिन जब बात सैना सुरक्षा की आती है तो हम बिलकुल ही एक तरीके से लापरवा हो जाते हैं, हम बात ही नहीं करना चाते हैं सैना की जवानों की, उनके परिवार सहीद होने के बाद एक परिवार का क्या होता है शहीद के, कोई परवार नहीं, दस साल बाद उस परिवार का क्या हाल है पांस साल बाद उस परिवार का क्या हाल है जो शहीद हुआ उसके घर में कितने छोटे छोटे बच्चे थे उन बच्चों का क्या हाल है पैसे दे कर कि कोई सरकार उस छती पूर्ती कर पाएंगे, नहीं कर सकते, कितना भी पैसा सरकारें आपको दे ले, इसलिए उनकी कुर्बानी का, उनकी बलिदान का, उनकी शहादत का, सम्मान हमें करना होगा, और इन मीडिया चैनल्स को भी हमें ये जताना होगा, कि ये कोई 30 सेकंड या 1 मिनट की खबर के नहीं बनी, इस पर डिबेट होनी चाहिए, इस पर खुली बहस होनी चाहिए, खुले मंचों पर होनी चाहिए, कि जब इतना सारा बजट, इतना सारा देश का पैसा, सेना और इनको जब मुहिया कराए जा रहा है, बजट एलोट किया जा रहा है, तो पैसा जा कहा रहा है, उस पैसा खा कौन राहे बीच में हमारे विमानों की कॉलिटी गिर क्यों रही है हमारे युद्य पोतों में ऐसी दुरघटनाएं हो क्यों रही है और हो रही तो हमारे जवान इसमें शहीर क्यों हो रही है कही न कहीं किसी न जगे पे कमी है जिसकी जाच होनी चाहिए वरना ऐसी धटनाएं होती रहेंगी और ये पहला मामला नहीं है जब नेवी में कुछ ऐसा हुआ इससे पहले भी आयनेर्स रणविजे में 23 अक्टूबर 2021 को ऐसी घटना हो चुकी है जब उसमें आग लगी थी और उसमें भी चार जवान घायल हुए थी ऐसी घटनाएं लगातार हो रहे हैं इसलिए इस पर बोलना सोचना जरूरी है अब ये आप के उपर निर्भर करता है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो का क्या करते हैं इसे देख करके सिर्फ निकल जाते हैं या फिर अपना आक्रोश अपना विरोध सरकार के पती सेना के लिए व्यक्ट करते हैं आपकी एक आवाज भी बहुत माईने रखती हैं बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना ना भूले अगर आप हमारी वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूले